आज हम आपको ऐसे व्यक्तित्व से रूबरू कराने जा रहे हैं जो राजनीतिक व सामाजिक क्षेत्र में अपने दमदार वर्चस्व के लिए जाने जाते हैं, जिनके एक इशारे पर हजारों लोग एकत्रित हो जाते हैं। आज हमारे विशेष अतिथि हैं देवेंद्र गोडबोले, जो पंचायत समिति उपसभापति रह चुके हैं, दो बार जिला परिषद सदस्य रह चुके हैं। शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे के जिला प्रमुख देवेंद्र गोडबोले अपने बेबाक अंदाज के लिए जाने जाते हैं। सबसे पहले तो देवेंद्र गोडबोले जी, आपका हमारे बीसीएन के चैनल में स्वागत है। इन दिनों सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग है कि हाल फिलहाल में ही आपके उद्धव ठाकरे जी, आपके पार्टी के आला कमान nagpur आए, यानी कि डीसीएम के देवेंद्र फडणवीस के शहर में आके उन्होंने ये कहा कि देवेंद्र फडणवीस nagpur के लिए कलंक है। इस पे आप या फिर यहाँ के पार्टी के लोग, आपके पार्टी के लोग उस पे क्या सोचते हैं?
शिवसेना पक्ष प्रमुख हमारे नेता उद्धव साहब ठाकरे, इन्होंने जो nagpur के देवेंद्र फडणवीस कलंक है, ये जो बात उन्होंने बोले वो एकदम सटीक बात उन्होंने बोली। जो महाराष्ट्र आज देश में एक आदर्श राजनीति के लिए जाना जाता था, अभी ऐसा हो गया फ-, फडणवीस जी के कार्यकाल में कोई नेता पे आरोप लगाने का, कलंक लगाने का, बाद में उसको भाजपा में लेने का, ये कलंक, कलंक की राजनीति आज तक महाराष्ट्र ने कभी देखी नहीं, जो फडणवीस जी, फडणवीस जी के काल में सब कलंक की राजनीति अपन देख रहे हैं।
जी। जी। अ, सर, अभी विधानसभा और लोकसभा दो बड़े चुनाव सामने हैं। अगर हम विधानसभा की बात करें तो यहाँ के चार बार विधायक रहे आशीष जायसवाल, चौथी बार यहाँ से विधायक है। एक बड़ा प्रश्न ये हम जानना चाहते हैं कि चौथी बार विधायक होने के बाद भी महाविकास आघाड़ी में भी उनकी सरकार में, मतलब आपके साथ में रहे वो, तो उसके बाद भी महाविकास आघाड़ी ने आशीष जायसवाल को आखिर मंत्री पद क्यों नहीं? चर्चा है तो यही कि अभी आशीष जायसवाल को अब मंत्री पद मिलेंगे, तब मंत्री पद मिलेंगे, और ये चर्चा चलते चलते पूरे चार साल बीत चुके हैं। इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे आप?
महाराष्ट्र के विधानसभा में सबसे कम उम्र में विधायक बनाने की शक्ति शिवसेना में थी।
जी।
शिवसेना ने उ-, उन्होंने विधायक बनाया, उनको 5 बार शिवसेना की टिकट दी, उसमें वो 3 बार विधानसभा में गए और 2014 का चुनाव हारने के बाद उन्होंने उद्धव साहब ने उनको का, मंड-, महामंडल के अध्यक्ष बना के राज्य मंत्री का दर्जा दिया। और 2019 में जो महाराष्ट्र में भाजपा और शिवसेना की युति हुई, युति में भाजपा के कोठे में शिवसेना की टिकट गई इसलिए आशीष जायसवाल अपक्ष चुनाव लड़े। शिवसेना का हर कार्यकर्ता, हर शिवसैनिक, हर मतदार इन्होंने आशीष जायसवाल को शिवसेना का उम्मीदवार समझ के वोटिंग किया है और उनको विधानसभा में भेजने का काम किया है। 2014 के बाद 2019 में जब महाविकास आघाड़ी की सरकार बनाने की प्रक्रिया चालू थी, तब ये आशीष जायसवाल महाविकास आघाड़ी के खेमे में खेमे में रहते हुए भी यहाँ की छोटी मोटी खबर फडणवीस फडणवीस जी को भेजते थे।
हम्म। अच्छा।
पार्टी के पूरा मन में बैठ गया था कि ये फडणवीस का खबरें है, इसलिए उनको मंत्री नहीं बनाया गया। छः आठ महीने के लिए मंत्री बनना नहीं बनना वो बात की बात है, लेकिन उनको मालूम है कि 2024 में हम चुन के आने वाले नहीं है, दोबारा कोई मंत्री बनना नहीं है, तो फिर नाम के पीछे कम से कम मंत्री तो भी लगा दो। इसके लिए मंत्री बनने की होड़ है।
चलिए, आपको लगता है कि अभी आने वाले समय में 24 में भाजपा के उम्मीदवार आशीष जायसवाल हो सकते हैं फिर अगर उनका दिल अगर भाजपा के पास है तो?
आशीष जायसवाल अभी उनका कौन से पार्टी में लड़ना क्या लड़ना वो लगा, लेकिन वो भाजपा से अगर चुनाव लड़ते हैं, कोई भाजपा जो पुराने भाजपा वाले, जो निष्ठावान भाजपा वाले हैं, इनका कभी काम नहीं करेंगे।
या वो आज भी इंडिपेंडेंट जीत सकते हैं? जी। जी।
और रेड्डी जी जो है भाजपा के जो है, जब भाजपा की टिकट रेड्डी जी को मिली थी, इन्होंने बेईमानी की थी, जायसवाल ने बेईमानी की थी रेड्डी के विरोध में, इसलिए भाजपा के दिल में और कार्यकर्ता के दिल में आशीष जायसवाल के बारे में दिल में गुस्सा है और वो चुनाव में गुस्सा उतारेंगे।
जी। हम्म। लेकिन इन चार सालों में हमने कभी भी ऐसा नहीं सुना कि उनके मतलब उनके वक्तव्य में कोई स्टेटमेंट में कि इस तरीके से कोई सपोर्ट हुआ। उनका स्टेटमेंट हमेशा यही रहा है कि मैं एक इंडिपेंडेंट एमएलए हूँ।
उन्होंने छाती पे हाथ रख के बोलना चाहिए कि मैं इंडिपेंडेंट हूँ और शिवसेना वाले ने मुझे मदद नहीं की, और उनमें इतना दम है, इतनी ताकत है, तो अगले बार 2024 का चुनाव इंडिपेंडेंट लड़के देखे देखे और चुन के आके देखे। वो अगर 2024 में इंडिपेंडेंट चुन के आएंगे तो हम पॉलिटिक्स छोड़ देंगे।
बहुत बड़ी बात आपने कही सर। इतनी बड़ी बात अगर आपने कहा कि आप पॉलिटिक्स छोड़ देंगे, तो इस बीच में एक सवाल मैं आपसे करना चाहता हूं कि अगर पार्टी आला कमान ने वरिष्ठ के तरफ से कोई ऑर्डर आता है कि देवेंद्र गोडबोले इस बार यानी कि 2024 में विधानसभा के कैंडिडेट होंगे, आपकी क्या तैयारी और आप क्या सोचते हैं?
देखो, मैं शिवसेना का एक छोटा कार्यकर्ता हूँ, एक शिवसैनिक हूँ, और पार्टी ने मुझे जब जब जो जो संधि दी, जो जो पद पे मेरी नियुक्ति की, वो पद को न्याय देने का काम मैंने हमेशा किया हूँ।
जी।
अगर 2024 में अगर पार्टी के आदेश आता है कि चुनाव विधानसभा का लड़ा जाए, तो जहाँ से पार्टी बोलेंगे वहाँ से चुनाव लड़ने के लिए मैं तैयार हूँ।
अच्छा, अभी जैसे स्थानिक की बात करें रामटेक में, दुख किस बात का? तुमाने शिंदे गुट में चले गए इस, इस बात का, या फिर आशीष जायसवाल शिंदे गुट में चले गए इस बात का?
ये बात का दुख होने का कोई कारण ही नहीं है। ये सिर्फ नाम के शिवसेना के थे, लेकिन इनका दिल भाजपा में था। और 2014 में 2014 की जो चुनाव हुआ 2019 का जो चुनाव हुआ, इसमें ये आशीष जी, आशीष जायसवाल जो है, वो शिवसेना के टिकट लेने के मूड में नहीं थे।
जी। जी।
वो गडकरी साहब के बाड़े पे गए थे, लेकिन भाजपा वालों ने उनको भगा दिया, इसलिए उन्होंने 2014 में शिवसेना की टिकट ली।
अच्छा हमेशा से बोला जाता है रामटेक लोकसभा हो या रामटेक विधानसभा हो, ये शिवसेना का गढ़ है, ऐसा बोला जाता है। उसी गढ़ में से अगर हम एक बात करें, तो कृपाल तुमाने जो कि सांसद हैं, उनका नाम सामने आया। कृपाल तुमाने के साथ आप की एक लंबी एक साझेदारी रही है, साथ में आप लोगों ने काम किया है, मिलकर काम किया है। तो फिर इसके बाद भी जब शिवसेना का इतना बड़ा गढ़ रहा तो कृपाल तुमाने जैसे खासदार पार्टी क्यों छोड़ दिए?
देखो, ये कृपाल तुमाने जो सांसद है, वो ऐसे कोई निष्ठावान शिवसैनिक नहीं थे।
जी। जी।
शिवसैनिक निष्ठावान शिवसैनिक नहीं थे। वो कांग्रेस में नागपुर शहर के सेवा दल के प्रेसिडेंट थे और उनको शिवसेना की संस्कृति शिवसेना का स्वभाव, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी।
जी। हम्म।
और कांग्रेस में रहते हुए तुमाने जी, इनको कभी नगर सेवक का भी टिकट नहीं मिला, नगर सेवक भी नहीं बने।
हम्म।
हमारे यहाँ ये रामटेक लोकसभा ये शेड्यूल कास्ट राखी होने के बाद पार्टी ने निर्णय लिया कि तुमाने जी को टिकट देने का निर्णय लिया, तुमाने जी को टिकट दी।
हम्म।
कोई कार्यकर्ता ने, हर कार्यकर्ता ने, छोटे बड़े कार्यकर्ता ने अपनी मेहनत लगा के उनको दो बार चुन के लाया।
जी।
और हमेशा तुमाने जी नाम के शिवसेना में थे, लेकिन उनका प्यार मोहब्बत भाजपा के साथ था।
हम्म। हम्म। उनका दिल कहाँ था? लेकिन भाजपा की मदद से चुन के ऐसा भी कहा जाता है कि तुमाने जी भाजपा की मदद से।
या युवती अगर यहाँ रामटेक में भाजपा की मदद से चुन के आए तो कोई हमारी भी यहाँ ताकत है।
जी।
और कई जगह हम भाजपा ने यहाँ हमको मदद की तो दूसरी जगह हमने उनको मदद की। युवती का मतलब ही वही होता है क्या एक मेक को चुन के आ, मदद करना, चुन के लाना। अगर तुम्हारे में अगर दम है तो अभी भाजपा की टिकट लेंगे तो भी चुन के नहीं आ सकते।
जी। तुमाने जी जब आपके साथ थे तो उनकी कार्यशैली कैसी थी और कोई उनका एक इतने लंबे अरसे की आप लोग साथ में रहे, इतने लंबे समय में कोई एक पसंदीदा काम जो कृपाल तुमाने किया हो और आपको ऐसा लगा हो कि तुमाने ने बहुत अच्छा काम किया है सांसद रहते हुए?
तुमाने शिवसेना के लिए एक कलंक था।
हम्म।
कलंक यानी शिवसेना, ये तुमाने जी शिवसेना में आ, शिवसेना में आने के पहले हमारे आठ जिला परिषद के मेंबर थे, चार सभापति थे।
हम्म। जी।
ये जब से तुमाने हमारे पार्टी में आया तब से पार्टी हमारी नीचे लेवल पे गई। अभी हमारा जिले में एक ही जिला परिषद सदस्य था और एक ही उपसभापति, एक ही पंचायत समिति का सदस्य था।
हम्म।
तुम्हारे आने के पहले हमारे पार्टी का प्रोग्रेस अच्छा था और लोग अभी हमारे कार्यकर्ता बोल रहे हैं कि हमारे गया बला गई, हमारे गई बला गई और अभी अच्छे से पार्टी बढ़ेंगी और पार्टी के अगले चुनाव में, स्थानिक स्वराज्य चुनाव में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे।
आज हम लोगों ने बहुत बेबाक बात की है शिवसेना के जिला अध्यक्ष, जिला प्रमुख देवेंद्र गोडबोले जी से। हम फिर हाजिर होंगे एक नए मेहमान के साथ में। आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें खास मुलाकात सिर्फ INBCN NEWS पे। Thank you sir.
धन्यवाद।